शुबनाम बताईए सरवन कुमार थोड़ा बोरा गया है बिटा ऐसे इधर मुग करें इतरह नहीं होगे बैस बैट बैस पूंची काहां से आया यूपी आजम गड़ से कहां रहते हैं आप यहां द्वार का सेक्टर ती क्या होता है आपको बैग पेन के लिए डाक्टर को नह और दिखाया आपने उनने का नाम है नाम है डाक्टर भरत आपको क्या बताया डाक्टर बरत ने उसमें मरा इक रहा था तो बोले थे की यह ल टु और यहल 4 लेकिन अब ज्यादा दो साल से काफी ज्यादा था कभी आराम पड़ा आपको एक दिन के लिए भी ऐसे तो दवा खालो हलका तो अराम हो जाएगा लेकिन फिर 24 गंटा में वैसे इस्तिति आजाएगी लेकिन दवा खाने से 24 गंटे तक हलका होता है थोड़ी सी देव तक यह फिलने 24 गंटा तक अराम रहेगा अर्फेल तक दर्द में आराम रहते हैं फिर इस्तिति सोने के बाद अब आपकी क्या क्याते है कुपइत वायूब घ्रबापन सारा खा जाती है तो जब तक उसके पास कड़वापन है तब तक आपको आपको कुछ नहीं कहते हैं जैसे तर्दे आप के दर्द बढ़े क्या कि नहीं तो नहीं बढ़ा तो खतं है बिल्कुल खतम हुआ था अब कभी भी बिल्कुल खतम हुए दर्द को कितना साल हो गया, 15 सी दर्द था टेबलेट रेली अराम पड़ाइवा, यह जिए निका बिल्कुल खतम हुआ है, नहीं हुँआ था ना, आज बिल्कुल खतम है कि नहीं है, अझा भी कुपित वाईू है, कुपित वाईू kupit वाईू 5 तरहीके कहीं मैठके जिसका आपने कुछ मिगाड़ा है कुछ लेके रखा हुआ है ठीक नगा आप जिसके करचदार है यह उसका श्राप लगता है देवदोश यह लगता है किसी देवता का आपने अपराद कर दिया जैसे बगवान शूरिय को करह का पुष्प नहीं चड़ता अगर क घिसको कनेर का पुश्प चढ़ाए या ऐसे कई देवता है जिनको चढ़ता है कुछ है आप चढ़ा देतें कुछ है यह देव पृता है यह अगी देवदोष होता है और तीसरा मैंने बता है जो आपको शらप है वो श्राप कैसे लगते है कि किसी का कुछ लेके देना और उसके मन में वो वचन रहे बार-बार और वो चाहे कि आपसे वसूलना और आप देवेना कदापी आप उसके करजदार रहें तो उसका श्राफ आपको जो उसने दिया है जो उसने दिया है आपको और आप लोटा नहीं रहें उसके लिए वो आप ऐब आपको ए दोष्जा लगता है यह चोथा आपको पित्रुश लगता है PA甚麼 आपको प्रेट लगता है तो इस인्यान जुप करीवं बड़ाबर झेया है ऊस मां Phillips लुक्त है रहे हैं पित्र दोश और प्रेत दोश अलग नहीं है तो उसको अबारना हमारा काम होता आपने इसके अलावा और कौन से डाक्टर को दिखाया था मदानता के भरत जी के अलावा एक डाक्टर लोकेश गुप्ता जनकपुरी में बैठते हैं उन्होंने अपका ट्रीटमेंट कितने दिन किया और कितने रुपे की दवाई महीने भर आप खा रहे थे उन्होंने किया घ्रिव ना थे तो उन्होंने भी mora कराया तो यूचल यही प्राफलम है फिर मैंने एमस में गया था सबने बताया कि अगर मैं करने को तो कर दूँ आपका लेकि भूलने लगे कि इसका उप्रेशन काम्याब नहीं अगर आपको डाक्टर को भी नहीं पता इस बात का डाक्टर के आपको निगतिविटी और आपको पॉजिटीविटी में बदलने की उन्होंने काोशिश की ऎनि कि、वप्रेशन करके आपको घेक हो गए हैं लेकिन वो negativity फिर से वहीं पर आके बैठ गई वह तत्य फिर से वहीं पर आके बैठ गई इसलिए doktor लोग जो है इस कार्य में विफल हुए है ठीक है न इसी तरह इसे वह घुटनों के दर्द में भी विफल हुए है तो जिनको घुटनों का दर्द कुपित वायू के कारण नहीं होता और ऐसे बहुत सारे लोग है यानि की 100% में से कम से कम 85% लोग ऐसे हैं जो कुपित वायू के कारण ही जिनका घुटने का उपरेशन होता है या बोला जाता है लेकिन 15% लोग ऐसे हैं जिनको रियल में नहीं पड़ता क्योंकि डाक्टरों की टक्निक बिल्कुल ठीक है लेकिन उनको अराम नहीं पड़ता जिनको कुपित वायू उनके घुटनों में बैठी हुई है यह बात एमस के डाक्टरों को अभी और रिसर्च करने की आवश्यक्ता है क्योंकि भारत का जो चिकित्सा चुर्ग है और वो जानता है कि आपको रोग क्या है वो चिकित्सा जो कुपित वायू की चिकित्सा है वही सर्वोपरी चिकित्सा है यानि कि सभी चिकित्साओं में सबसे ऊपर है इसलिए मनु भाया आपकी आपके डोक्टर बन जाते हैं आपके सर के डोक्टर बन जाते ह आपके शरीर के डोक्टर मैं जाते हैं आपके घुटने कर देते हैं किसीופ और पीडियाटिशन होगे और कोई माता ठीक हुई उसके गरम से यानि कि जैसे आपने पीछे केस देखेंए एक मेंजी की उनको रोज ती तो जैसे उसकी ठीक हो गई तो सारे काम से सारे गठिया भाइकन धीक करने वाला से लेखे कोई ढ़ाकर की थीव डियी डियसादिन है आंगी तो आपको यह तो थीद्वे नहीं नहीं है और हुए ही नहीं वो भी यहां के ठीक होते हैं और नियूरों के अलावा जो डिप्रेशन के मरीज होते हैं उसको क्या बोलते हैं उस डाक्टर को एक और डाक्टर होता है नियूरों के अलावा साइकोलोजिस्ट होता है जो डिप्रेशन की दमाईया देता रहता है नीद की द डाक्टरों की ऐसा प्रकार डाक्टरों का नहीं बसता है जो मनु भया ना होते हूं आप सबने इस वात को देख लिया फिर भी डाक्टर लोग भी देखना चाहें तो वह पूरी टीम बना के आजाएं और चार दिन तक लगातार देख लें हम बैठके कितने दिन तक मैं तो चाहता हूं 400 दिन तक देखें और तब तो माननेता दे कि मनु भया ने कुछ किया है तब तो माननेता दे इसको कि हां यह सर्वो पर हाई मंत्र चिकित्सा ही सर्वोपरी है आज नहीं प्राचीन यूग से और इसको आगे ना आने दिने में बहुत सारे लोगों का हाथ है सबसे पहले तो हमारे गुरुकुल जो बंद हुए है वे मंत्र चिकित्सा की थे वे सारे के सारे बच्चे हमारी सारी उलादे मंत्र चिकित सकती और जब से वह बंद हुए हैं प्रतेक प्राणी के अंदर निगेटिविटी संचार कर रही है नहीं मानते हो तो आख बंद करो अपने घर में बैठो और मांसी को नमश्वाय उनका जाप करो आप देखोगे 80% लोगों के कंदे बारी होगे 80% को जंभाई आने लगी और वो 80% कदापी भक्ती नहीं कर पाएंगे और उनको भगवान का कोई तत्त उप्राप्त नहीं होगा अब मानना ही मानना पड़ेगा आज नहीं मानोगे तो मनु बैया की बात याद रखना एक दिन प्रतेक वो ठीक करने वाले भी इन ही से घिर चुके होंगे और जब घिर चुकेहं तो कोई रिशर्च इस पर हो ही नहीं सकती है चैनी कि बीना निगेटिविटे सेु संपर्क रखे तब आप इस पर रिशर्च कहरेंगे इसकी अगर किसी साइंटिस्ट को भी निगेटिव एनरजी है तो वो भी कदापी अपनी कोई भी खोज पूर्ण रूप से कर नहीं सकता तो वैग्यानिकों को चाहिए डाक्टरों को चाहिए अंतर में बैठके मानसिक जब करें और अगर उनको लगे आपके कंदे भारी होगे उनको जमभाई आने लगे और वो सो जाएं तुरंत ही तो समझो गड़वर है अब याप पूर्ण रूप से अपने ही डाक्टर नहीं हो तो दूसरे के डाक्टर क्या बनोगे बोलो शंकर भगवान शनीदेव महराज की बात बता रहा हूं भारत में जितने भी डोक्टर है इन में से 30% डोक्टर निगेटिव एनरजी से घिरे हुए लिखके देता हूं लिखके साइन करके देता हूं वरना भारत के सारे डोक्टर आजये लेन से 30% निकाल दूआ हर सो में से 30 डाक्टर ऐसे निकाल दूआ जिनको निगेटिव एनरजी है कुपित वायू है जिनको श्राप लगा हुआ है जिनको नजर दोश है जिनको देव दोश है और जिनको कौन सा दोश है फित्र दोश है और जिनको प्रेद दोश है तब समझ में आ जाएगा भारत के सारे चिकित सकोगे कि तुम ही धसे पड़े हो दूसरे को क्या ठीक करोगे वरना आये तो लेल लगा के देख ले सबके सामने कर दूँए भारत का परधारमंत् मोधी जी भी साथ में आजे बला मैं खड़ा हूं भाई दिखा दे करके हम कल से मानता दे देंगे महां आज से त्यार हूं आज से त्यार हूं बोलो शंकर भगवान तो कि मुझे पता है कि यह सारे के सारे दुखी है एक नहीं मैंने बहुत अभी एक डॉक्टर साही बाती ह है उन्होंने मान लिया है कि उनको निगेटिव एनर्जी ने बहुत दिन तक परिशान रखा और वो एक ही बार के मेरे तेल मर्दन से काफी हद तक ठीक हो गई है लेकिन आज तक महनु भया ने कम से कम आठ डाक्टरों को ठीक किया है किसको आठ डाक्टरों को कोई विदा इसको दूर करना कोई मामुली खेल नहीं रह गया है और यह इस गहराई से अंदर तक चुकी है कि अगर हम आज अपना इलाज नहीं करते तो कल तक हमारे बच्चों में फैल जाती है इसका इलाज जरूरी है और शमय पर इलाज जरूरी है इसलिए एक इलाज तो इसका दुनियादारी को कोई गुरू नहीं है भगवान प्रस्वति कोई अपना गुरू बना लेना जो देवताओं के गुरू है वही तुम्हारे गुरू संसार में किसी मानव का क्यानी करना यकीन नहीं करना क्योंकि वे केवल आपको लूटने आए उनको आपका तन मन धन ्च अब हिंदुस्तान में वह सवा रुप्या ढूंडा जाएगा जो माताओं बहनों ने कदापी अपने बच्चों के उपर से वार के देवताओं के लिए रखा था ढूंड लो चबनिया और आ जाना मनु भईया के पास इलाज करवाने के लिए अगर आपके घर में 6 सदस्या है तो 6 टाइम आपको सवा सवा रुप्या देना पड़ेगा मनु भईया खुद अपने हाथ से उतारा करेंगे और चाहेंगे कि आपकी निगेटिविटी दूल धूसरित हो जाए जमीन में धस जाए आपके शत्रू का नास हो जाए आपके शत्रू का मर्दन हो जाए और एक दुनिया समझती है कि देवता नहीं होते हमने तो केवल दीपदान से दिखा दिया कि दुनिया में जो देवता होते हैं वही सब कुछ करते हैं आप तो केवल यंत्र मात्र हैं केवल आपके करने से कुछ नहीं होता जब तांत्री के छोटे से देवता से जो गली कूचे का देवता है जो एक जंगल का देवता है उससे इतने काम करा लेता है जो निवनिस्तर का देवता है जिसने कभी अच्छा किया ही नहीं जो बुरा खाता है और बुरा ही काम करता है जब वो तांत्री कितने बड़े-बड़े काम करा लेते हैं तो हमारी तो देवता और भगवान जो है वो बड़ा काम करने के लिए सदेव हमारे लिए तत्पर है बोलो शनीदेव महाराज का शमय है एको देवा कलो शनी ये शनीदेव महाराज का शमय है और हम सब शनीदेव महाराज से प्रार्थना करेंगे कि कलीव को हमारे से हमारे कुल से हमारे बच्चों से सदा दूर रखे हमारे बच्चों की व्रदी हो हमारे कुल की व्रदी हो और हमारे साथ न्याय होवे बोलिया न्याय धी श्री शनीदेव महाराज जोड से बुल भाई पूझे मनु भाईया जी की पूझे गुरु माता जी की पूझे दर्वार की अगला आदम में जो हुआ